नमस्कार साथियों, ptet 2024 के सभी सवालों पर चर्चा करेंगे कि कब इसके फॉर्म भरने जाने हैं, इसका एग्ज़ाम कब होगा, कौन-कौन विद्यार्थी इस फॉर्म को भर सकता है और ptet के माध्यम से जो हम B.ED करेंगे, B.ED हमें क्यों करनी चाहिए, 4 ईयर कोर्स क्या होता है, 2 इयर्स कोर्स क्या होता है, किस तरह का EXAM PATTERN होता है, क्या इसका सिलेबस रहने वाला है, किस तरह से हम अपने नज़दीकी कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं, इन सभी चर्चा अपन मुद्दों पर चर्चा करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ptet 2024 के जो कुछ मुद्दे हैं जिन पर अपन चर्चा करने वाले हैं, सबसे पहले बात करेंगे कि इसके फॉर्म कब भरे जाएंगे। साथियों, सबसे पहले मैं आपको इसके लिए थोड़ा सा बता दूं, मैं आपको इससे पहले अपन इसकी चर्चा करेंगे कि कौन भर सकता है इसके फॉर्म। जिस विद्यार्थी ने ट्वेल्थ पास किया है या ट्वेल्थ जो अपेयरिंग में है, जिसका ट्वेल्थ चल रहा है, या जिसने ग्रेजुएशन कर लिया है या ग्रेजुएशन में वो अपेयरिंग है, ऐसे विद्यार्थी इस ptet के फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म आपके मार्च में, मार्च 2024 में आपको ptet के फॉर्म निश्चित रूप से निकल जाएंगे, ओपन हो जाएंगे, वहां आप जाकर इसको भर सकते हैं। इसके एग्ज़ाम की बात करें तो लगभग इसकी एग्ज़ाम जो हर वर्ष का शेड्यूल है वो मई में आपको एग्ज़ाम मिड मई के आसपास आपको इसकी एग्ज़ाम देखने को मिलेगी। तो मई 2024 में आपको ptet की एग्ज़ाम देखने को मिल सकती है और लगभग इसके एक महीने बाद ही इसका रिजल्ट भी आपको देखने को मिलता है और लगभग अगस्त सितंबर के आसपास, अगस्त में आपको कॉलेज अलॉट हो जाता है, सितंबर से आपकी क्लासेज स्टार्ट हो जाती हैं। ये तो इसकी ये है कि कब फॉर्म भरे जाएंगे, तो मार्च 2024 में इसके फॉर्म भरने जाने हैं। एग्ज़ाम कब होगा, मई में आपका एग्ज़ाम होगा। कौन-कौन इसके फॉर्म को भर सकता है, तो ट्वेल्थ पास, अभी मैं बताऊंगा ट्वेल्थ पास किस तरह से और ग्रेजुएशन किस तरह से। तो जिसने ट्वेल्थ की हुई है या ट्वेल्थ में अपेयरिंग है, जिसकी ट्वेल्थ चल रही है और जो ग्रेजुएशन कर कंप्लीट कर लिया है या ग्रेजुएशन की फाइनल ईयर में जो है वो विद्यार्थी इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। B.ED क्यों करें, इसकी चर्चा अपन अंत में करेंगे। इधर देखिए आप, B.ED 4 ईयर या 2 ईयर, ये क्या है, दो तरीके से जो है ptet का एग्ज़ाम होता है। हालांकि जो है एग्ज़ाम एक ही दिन कंडक्ट कराया जाता है और दोनों का पैटर्न भी लगभग एक ही है, लेकिन थोड़ा सा जो उसका लेवल है उस लेवल में अंतर देखने को मिलता है। 4 ईयर का जो ptet देगा, अर्थात 4 ईयर की जो B.ED करना चाहता है वो विद्यार्थी ट्वेल्थ के बाद करता है, अर्थात जिसने ट्वेल्थ पास कर ली है या ट्वेल्थ में अपेयरिंग है इसी वर्ष, वो विद्यार्थी कौन से फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, 4 ईयर के फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। और जिस विद्यार्थी ने ग्रेजुएशन कर लिया है वो विद्यार्थी जो 2 ईयर का जो कोर्स है, जिसने B A B S C B A किया हुआ है या बी एस सी किया हुआ है या फिर बी कॉम किया हुआ है, ऐसे विद्यार्थी टू ईयर वाले कोर्स के लिए एलिजिबल हैं। तो फोर ईयर जो बी ए B.ED अर्थात ग्रेजुएशन उसी के साथ में करना चाहता है वो तो इस फोर ईयर कोर्स के लिए जाएगा, वहाँ उनकी एक साल की ज़रूर बचत होगी। जबकि टू ईयर के लिए यहाँ आपको B A B S C complete, आपकी बी कॉम कंप्लीट होना चाहिए, तब जाकर आप टू ईयर वाले को दे सकते हैं। क्या इसका EXAM PATTERN होने वाला है, B.ED क्यों करनी चाहिए, इन सब की अपन चर्चा कर लेते हैं। देखिए इसका जो एग्ज़ाम है आप सभी को पता है। अगर मैं इसके सिलेबस की बात करूँ, सिलेबस की हम बात करें तो सिलेबस में इसका विशेष कुछ नहीं है साथियों। आपको इसमें एक तो जीके का पोर्शन है, अठारह पचास क्वेश्चन तो आपके जीके के आते हैं। आपके रीजनिंग के क्वेश्चन हैं, पचास क्वेश्चन से आपके रीजनिंग के आते हैं। और हिंदी या इंग्लिश में से आपको चूज़ करना होगा, उसके भी आपको कितने प्रश्न मिलेंगे, पचास क्वेश्चन आपको यहाँ मिलेंगे। और एक आपका टीचिंग एप्टीट्यूड भी आपके प्रश्न पूछे जाते हैं, इसकी संख्या भी कितनी होती है, पचास इसकी संख्या होती है। अर्थात कुल मिलाकर बात करें तो आपके 200 क्वेश्चंस आते हैं। कितने क्वेश्चंस? 200 क्वेश्चंस, जो आपके कितने अंकों के होंगे, 600 अंक के होंगे। कितने मार्क्स के होंगे, 600। 200 क्वेश्चंस आपके एग्जाम में होंगे, मार्क्स कितने होंगे, 600। अर्थात एक क्वेश्चन आपका तीन नंबर का होगा। जीके, रीजनिंग, हिंदी, इंग्लिश में से एक का चयन करना है और आपका टीचिंग एप्टीट्यूड, ये आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। B.ED हम क्यों करें, इससे हमें क्या फ़ायदा है B.ED करने से, तो सुन लिए दोस्तों। देखिए इस B.ED करने के बाद में आपके काफ़ी रास्ते यहाँ से निकलते हैं। एक तो सबसे पहले अगर आपको शिक्षक बनना है, टीचर आपको बनना है, तो आपके लिए B.ED आवश्यक ही है। कौन-कौन से ग्रेड के लिए बात करें तो यहाँ आपको शिक्षक बनना है किसके लिए, मान लीजिए आप ग्रेड थर्ड के शिक्षक बनना चाह रहे हैं, ग्रेड थर्ड के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको B.ED आवश्यक है। ग्रेड थर्ड में लेवल सेकंड, ग्रेड थर्ड में लेवल सेकंड के शिक्षक के लिए आवश्यक है। यहाँ बात करें ग्रेड सेकंड, ग्रेड सेकंड अर्थात सेकंड ग्रेड के टीचर आप बनना चाह रहे हैं तो भी आपको क्या आवश्यक है, B.ED आवश्यक है। साथ में अगर आप ग्रेड फर्स्ट के टीचर बनना चाह रहे हैं तो भी आपको क्या आवश्यक है, B.ED. यहाँ ये ज़रूरी है कि आपको मास्टर डिग्री आवश्यक है, अर्थात एम ए, एम एस सी या एम कॉम आपके पास होनी चाहिए, साथ में आपके पास B.ED का कोर्स होना चाहिए, तो आप ग्रेड फर्स्ट की दे सकते हैं। बाकी यहाँ आपका B.ED चल सकता है, यहाँ भी आपका B.ED चलेगा। यहाँ आपके लिए आपको पता है कि एग्ज़ाम होती है आपकी रीट, तो रीट की पात्रता भी आपके लिए ग्रेड थर्ड में आवश्यक है। कहने का मतलब यह है कि जो मूल जो आपका वो है वो आपका क्या है, B.ED. अगर आपने शिक्षक बनने की सोचा है तो आपको B.ED करना ही होगा, चाहे फोर ईयर की करें चाहे टू ईयर की करें। फोर ईयर विद्यार्थी वो करें जो ट्वेल्थ में है, जिन्होंने अभी एग्जाम दी है।
वो विद्यार्थी फोर टू ईयर वाले जिन्होंने ग्रेजुएशन कर लिया है, जो फाइनल ईयर में है, वो दे सकते हैं। कई विद्यार्थियों प्रश्न है कि सर हम सेकंड ईयर में हैं, फर्स्ट ईयर में हैं, क्या हम PTT का एग्जाम दे सकते हैं? तो नहीं, अगर आप P B A, B S C या बी कॉम के फाइनल ईयर में हैं तो ही आप PTET का एग्जाम दे सकते हैं, अन्यथा आप इसके लिए योग्य नहीं है। ऐसे ही या ट्वेल्थ में अगर आपने ट्वेल्थ कर लिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ट्वेल्थ में अगर आप अपेयरिंग है तो भी आप PTET का एग्जाम दे सकते हैं। PTET का एग्जाम कब होने वाला है आपको पता है, PTET का एग्जाम मार्च 2024 में, इसकी तैयारी आप अभी से प्रारंभ कर दें। मई में आपकी इसकी एग्ज़ाम होती ही है। साथ में आपको ये बता दूं कि इसका जो कॉलेज अलॉटमेंट का सिस्टम है वो भी आपको बता देता हूं कि जैसे ही आप इसकी एग्ज़ाम देंगे, एग्ज़ाम देने के बाद में आपका जो अंक है वो बता दिया जाएगा। चलो वो 600 में से आपका जो सिलेक्शन होगा वो कम से कम 400 प्लस अगर आपके नंबर आते हैं तो आपका सिलेक्शन हो सकता है, अन्यथा अगर इससे कम रहे तो आपके चांसेस कम हैं। इसलिए आपको तैयारी की तो विशेष आवश्यकता इसमें होती ही है। मैं बात कर रहा था कि कॉलेज अलॉटमेंट किस तरह से है। पहले आपका रिजल्ट आएगा, आपको अंक बता दी जाएंगे, अंक के बाद में आपसे काउंसलिंग कराई जाएगी। काउंसलिंग का प्रोसेस रहेगा। काउंसलिंग में, काउंसलिंग के बाद में आपको जो है आपका काउंसलिंग अगर आपका नंबर आता है तो आपको जो कॉलेज अलॉटमेंट है वो कर दिया जाएगा। कॉलेज अलॉटमेंट के बाद में आपको कॉलेज में क्या करानी होगी, रिपोर्टिंग करानी होगी, और तब जाकर आपका जो सेशन है B.ED का वो प्रारंभ हो जाएगा। कहने का मतलब यह है एग्जाम पहले की तरह न रहा, धीरे धीरे कंपटीशन इसमें भी बढ़ा हुआ है। 600 में से लगभग 400 प्लस नंबर, 450 के आसपास अगर आप नंबर लाएंगे तो आपको अपने पास का कॉलेज मिल सकता है, अन्यथा आपको दूर राजस्थान में कहीं भी आपको इसके लिए डाला जा सकता है। इसलिए आपके पास, आपके नज़दीक आपका पसंदीदा कॉलेज आपको मिले, इसलिए आपको PTET में जमकर मेहनत करनी है और आप हमारे साथ जुड़े रहें सारी अपडेट प्राप्त करने के लिए। साथ में PTET तैयारी करने के लिए आप हमारे telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। साथ ही साथ में आप इसके सिलेबस को कंप्लीट करना चाहते हैं तो निःशुल्क हमारे आप यूट्यूब चैनल से और हमारी ऐप से जुड़ सकते हैं। आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपको कैसा लगा नीचे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ में अपने मित्रों को साझा ज़रूर कीजिएगा। Thank you.